नमस्कार, लीड इंडिया में आपका स्वागत है। दिल्ली के लिए एक अच्छी खबर है। दिल्ली में जल्द ही बारहवीं में 60 प्रतिशत नंबर पाने वाले स्टूडेंट्स को भी कॉलेज में रेगुलर पढ़ाई करने का मौका मिलेगा। इसके बारे में नई सरकार ने पहले दिन से ही कोशिशें शुरू कर दी हैं। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री और एजुकेशन मिनिस्टर मनीष सिसोदिया ने 60 परसेंट पाने वाले स्टूडेंट्स को कॉलेज में Admission दिलाए जाने के संबंध में विभाग को एक प्लान तैयार करने के लिए कहा है। उन्होंने अधिकारियों से कहा है कि वे होमवर्क करके बताएँ कि दिल्ली के लिए सरकार की यूनिवर्सिटीज में कितनी सीटें बढ़ाई जाने की जरूरत होगी और यूनिवर्सिटीज के एक्सपेंशन प्लान को लेकर क्या किया जा सकता है। उनका कहना है कि केजरीवाल सरकार के लिए शिक्षा बहुत बड़ा मुद्दा है। स्कूल एजुकेशन के साथ हायर एजुकेशन को लेकर भी बड़े कदम उठाए जाएँगे। पिछली सरकार दो नई यूनिवर्सिटीज को शुरू करने का फैसला पहले ही कर चुकी थी। एक अनुमान के मुताबिक दिल्ली में हर साल करीब ढाई लाख स्टूडेंट्स बारहवीं पास करते हैं और इनमें से करीब डेढ़ लाख स्टूडेंट्स को ही कॉलेज में अलग अलग कोर्सेज में Admission मिल पाता है। पिछले कुछ सालों में दिल्ली सरकार ने अपनी यूनिवर्सिटीज के कैंपस के एक्सपेंशन से लेकर नए कोर्सेज की शुरुआत कर करीब पच्चीस हजार नई सीटें जोड़ी हैं। बी वोकेशनल कोर्स शुरू किए गए हैं। D T U N S I T Ambedkar university के कैंपस का एक्शन प्लान कर सीटों की संख्या बढ़ाई गई है और अगले कुछ सालों में सत्तर से पिछहत्तर हजार और सीटें बढ़ाए जाने का लक्ष्य है। दिल्ली में बनेंगी दो नई यूनिवर्सिटी। उप मुख्यमंत्री ने कहा कि दो university, Delhi skill and entrepreneurship university और स्पोर्ट यूनिवर्सिटी की स्थापना की प्रक्रिया में तेजी लाना हमारी सर्वोच्च प्राथमिकता है। उन्होंने कहा कि दिल्ली विधानसभा चुनाव के दौरान आम आदमी पार्टी का शिक्षा प्रमुख मुद्दा रहा और ऐसा लगता है कि जनता ने नई सरकार चुनने के दौरान शिक्षा को विशेष महत्व दिया। दिल्ली स्पोर्ट यूनिवर्सिटी का उद्देश्य यह है कि खेलों में अच्छा प्रदर्शन करने वालों को बढ़ावा दिया जाए। दिल्ली सरकार छात्रों को व्यावसायिक विषयों में प्रशिक्षित करने के लिए स्किल एंड एंटरप्रेन्योरशिप यूनिवर्सिटी भी स्थापित करेगी ताकि बेरोजगारी की समस्या दूर हो और अर्थव्यवस्था को तेजी मिल सके।